इतने मिक्स्ड review क्यों? क्या imax लायक है? लोकी सीजन टू का क्या हुआ? कैंग कितना पावरफुल है? जैनेट ने क्वांटम रील में क्या क्या किया? क्वांटम रील कैसा है? मूवी कितनी एंटरटेनिंग और ह्यूमर से भरी है? कौन कौन से सीन मूवी के अच्छे हैं? मिड क्रेडिट सीन और पोस्ट क्रेडिट सीन पर बात करेंगे। हेलो दोस्तों, welcome to Riha's film review. आज हम Antman and the Wasp Quantumania movie से related सारे क्वेश्चंस पर डिस्कस करेंगे। वैसे तो इस मूवी के काफ़ी मिक्स्ड review देखने को मिले हैं, कोई तो बहुत अच्छा बोल रहा है, कोई बकवास। ऐसा हो क्यों रहा है, इस पर आते हैं। पहले तो इसका रीज़न है कि कुछ लोग मार्वल्स की बहुत ज़्यादा धमाकेदार मूवी से कंपेयर कर रहे हैं, जैसे कि डॉक्टर स्ट्रेंज, एंड गेम जैसी। Ant man की पहले की भी मूवीज़ कोई बहुत धमाकेदार नहीं रही है, तो इतना एक्सपेक्टेशन लगाना ही बेकार है। जो लोग बहुत अच्छा बोल रहे हैं वो कैंग को देखकर बोल रहे हैं। कैंग को देखकर तो उनको ऐसा लग रहा है जैसे निर्वाणा अचीव हो गया है। मूवी ना बहुत अच्छी है और ना बुरी। स्टोरी सिंपल सी है, पूरी फैमिली क्वांटम रील में फंस जाती है और फिर कैंग को मारकर वापस आ जाती है। अब आते हैं ये मूवी imax लायक है या नहीं। मेरा imax का एक्सपीरियंस बोला जाए तो बहुत बेकार रहा। मैं imax में देखना बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूँगी, क्योंकि थ्री डी वाली फीलिंग केवल कुछ जगह पे ही आ रही है, तो नॉर्मल थ्री डी देख लो या टू डी देख लो, क्यों इतना पैसा बर्बाद करना है, तो मैं तो नहीं सजेस्ट करूँगी। अब आते हैं क्या मूवी में अच्छा है और क्या बकवास। क्वांटम वर्ल्ड देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। स्कॉट की जीएफ का सीन लास्ट में अच्छा है। कैसी का कैरेक्टर भी अच्छा लग रहा है। बहुत सारी एंड्स जो आती हैं वो सीन्स बहुत अच्छे हैं। ये कुछ सीन्स हैं जो मुझे पर्सनली पसंद आए। मूवी का ह्यूमर अच्छा है, कुछ जगह पर हंसी आएगी। ऑल्दो मूवी का फर्स्ट हाफ बोरिंग है, हल्की हल्की नींद भी आने लगेगी, पर सेकेंड हाफ अच्छा है। एक्शंस और सीन दोनों ही काफ़ी अच्छे लग रहे हैं देखने में। एक्टिंग अच्छी है, स्पेशली जैनेट की। स्कॉट और केसी का बॉन्ड भी बहुत ही अच्छे से दिखाया गया है। एंड वो सीन्स मेरी बेटी कहाँ है वाला तो बहुत ही फनी था, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा, एकदम बॉलीवुड की याद आ गई। और जैनेट तो भाई अपना ही धमाका मचा के गई थी क्वांटम रील में। खुद का एक्सपेरिमेंट उनका अलग ही चल रहा था, यहाँ तक कि कैंग भी उससे परेशान हो गया था। हाँ, कैंग को क्वांटम रील में भेजने वाला इंटरेस्टिंग थे, और किसने भेजा था ये हम वीडियो के लास्ट में स्पॉइलर टॉक में करेंगे। अगर मूवी के वीक पॉइंट पर आए तो स्टोरी बहुत खास नहीं है, वीएफएक्स भी ठीक ही है, बहुत इम्प्रेसिव नहीं है। बल्कि मुझे लगा था कि क्वांटम रील में वीएफएक्स बहुत अच्छा देखने को मिलेगा बेस्ड ऑन ट्रेलर, जो कि डिसअपॉइंटिंग था।
अब हम आते हैं स्पॉइलर टॉक पर। कैंग को भेजने वाले और कोई नहीं बल्कि दूसरे यूनिवर्स के कैंग ही थे, जो कि भाई हिलाने वाला चीज़ था। मिड क्रेडिट सीन बहुत अच्छा है, इंटरेस्टिंग है। कैंग के इतने सारे वर्जन्स को देखकर मज़ा आ गई, जिसमें से सबसे ज़्यादा पावरफुल तीन थे। मिड क्रेडिट सीन में अच्छे से दिखाए गए हैं और अगर इतने सारों से लड़ना पड़ा तो भाई बेचारे यंग एवेंजर्स का तो पसीना ही छूटने वाला है। पोस्ट क्रेडिट सीन में तो बिल्कुल मज़ा आ जाएगा, हूटिंग सुनने को मिलेगी। मैंने वैसे भी अपने ट्रेलर रिव्यू में बताया था कि ये होने वाला है, वो आप जाके देख भी सकते हैं। इस सीन से ये तो भाई पता चल गया है कि लोकी सीजन टू जल्द ही आएगा हॉटस्टार पर। भाई दिल खुश हो गया लोकी देखकर। ओवरऑल मूवी ठीक है पर imax लायक नहीं है। मैं इसको फाइव में से थ्री पॉइंट फाइव स्टार दूंगी। आपको क्या लगता है देखकर मेरे साथ ये कमेंट पे शेयर करें, अपना एक्सपीरियंस शेयर करें Antman and the wasp quantumania का। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.